स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest adda में। दोस्तों बहुत सारे लोगों को मंथली बेसिस पर पैसे को डालना होता है, लेकिन उन्हें ये पता नहीं होता है कि किस म्यूचुअल फंड plan में उन्हें मंथली बेसिस पर पैसे को डालना चाहिए अगर वो कम पैसे निवेश करके बड़ा फंड बनाना चाहते हैं तब, क्योंकि म्यूचुअल फंड plan के अंदर आपको साढ़े चार हज़ार से ज़्यादा plan मिलते हैं जिसमें आप पैसे को निवेश कर सकते हैं। लेकिन मंथली बेसिस पर जब हम अपने थोड़े पैसे डालते हैं तो हमेशा हमारा टारगेट रहता है कि कम पैसे से हम कैसे अपने बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर पाएं। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपको अलग-अलग कैटेगरी के plan मिलते हैं। डेट फंड भी हैं, कुछ लार्ज कैप फंड, कुछ इंडेक्स फंड, स्मॉल कैप और मिड कैप फंड भी। ये कुछ पॉपुलर फंड है जिनमें लोग ज़्यादातर पैसे को निवेश करते हैं। लेकिन अगर हम इंडेक्स फंड की बात करते हैं, उसमें चाहे से हम निफ्टी की बात करें या फिर सेंसेक्स की, तो यहाँ पर रिटर्न आपको काफ़ी कम यानी बारह से चौदह परसेंट तक मिल पाता है, लेकिन रिस्क कम होता है। अगर आप स्मॉल कैप कैटेगरी में पैसे को निवेश करते हैं तो फिर आप ज़्यादा रिस्क लेकर एक अच्छा रिटर्न पा सकते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो थोड़ा रिस्क लेना चाहते हैं और ऐसी कंपनियों में पैसे को निवेश करना चाहते हैं जो निफ्टी फिफ्टी के अंदर शामिल हो। लेकिन यहाँ पर अगर आप किसी भी म्यूचुअल फंड plan का पोर्टफोलियो उठाकर देखेंगे तो उसमें आपको चार से पाँच या दस कंपनी मिल सकती हैं, सारी कंपनी आपको नहीं मिल पाएंगी। लेकिन अगर आप सारी पचास कंपनी में इंडेक्स फंड में पैसे को निवेश करते हैं तो फिर रिटर्न कम हो जाएगा। दोस्तों यही देखते हुए आपके पास Nippon India का एक ऐसा फंड है जिसमें दमदार बीस कंपनी जो निफ्टी फिफ्टी के अंदर शामिल है उन्हीं के अंदर फंड के पैसे को निवेश किया गया है। और इस फंड के अंदर अगर हम इंडेक्स फंड से रिटर्न कंपेयर करें तो ये काफ़ी ज़्यादा है। और यहाँ पर अगर हम मंथली बेसिस पर सिर्फ बाईस सौ रुपये भी निवेश करते हैं तो इस फंड के अंदर हम दस करोड़ रुपए से ज़्यादा का फंड बना सकते हैं, क्योंकि इस फंड ने लगातार तीन साल से हमें काफ़ी बेहतर रिटर्न दिया है। और अभी भी हमारे पास एक मौका है कि पैसे को निवेश करके हम अपने बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर पाएं। लेकिन अगर आप म्यूचुअल फंड plan के अंदर पैसे को निवेश कर रहे हैं तो फिर आप जिस फंड में पैसे को डाल रहे हैं उसकी सारी डिटेल आपको पता होनी चाहिए, तभी आप एक बेहतरीन फंड पिक करके एक अच्छा रिटर्न पा सकते हैं और अपने किसी भी बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। क्योंकि अगर हम शॉर्ट टर्म के करेक्शन की बात करते हैं तो Mutual Funds के अंदर आपको मिल सकता है, लेकिन जब टारगेट आपका लॉन्ग टाइम पैसे निवेश करने का होगा तो फिर आप अपने किसी भी टारगेट को आसानी के साथ पूरा कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों अगर हम अब से दस साल पहले की भी बात कर लें तो जिन लोगों ने म्यूचुअल फंड plan के अंदर पैसे को निवेश किया उन्होंने एक बड़ा फंड बनाया है और अभी आपके पास एक मौका बनता है कि यहाँ पर आप पैसे को निवेश कर सकते हैं। मार्केट के अंदर शॉर्ट टर्म में आपको करेक्शन मिल सकता है, लेकिन टारगेट अगर आठ से दस साल अगर पैसे निवेश करने का होगा तो फिर आप अपने किसी भी बड़े फंड बनाने के टारगेट को आसानी के साथ पूरा कर सकते हैं। दोस्तों आज हम आपके लिए जिस फंड के बारे में बात करने वाले हैं ये भी एक ऐसा ही फंड है जिसके अंदर अगर हम आज भी बाईस सौ रुपये मंथली डालते हैं और हमारा एक फ्यूचर का गोल है जिसे हमें पूरा करना है तो इससे आप दस करोड़ रुपए से ज़्यादा का फंड भी बना सकते हैं। क्योंकि हम जिस फंड की बात कर रहे हैं यह है Nippon India का Nifty fifty value twenty index fund direct plan growth, यानी कि इस म्यूचुअल फंड plan का जो भी पैसा है वो पचास जो बेहतरीन कंपनी है निफ्टी फिफ्टी के अंदर उन्हीं में से बीस कंपनियों में पैसे को निवेश किया गया है। और दोस्तों ये बीस ऐसी दमदार कंपनी है जिसमें अभी तक भी हमें एक बेहतरीन रिटर्न मिला है और आने वाले टाइम में भी इन दमदार कंपनीज में हमें एक बेहतरीन प्रॉफिट मिल सकता है, जिसका फायदा आज हम इस म्यूचुअल फंड plan के अंदर पैसे को निवेश करके उठा सकते हैं। अगर हम अभी तक भी इस फंड के रिटर्न की बात करते हैं तो ये 23.18% है, यानी कि लगातार इस फंड ने हमें काफी जबरदस्त रिटर्न दिया है। लेकिन अगर हम पिछले तीन साल की बात करें तो फंड का रिटर्न 19.70%, लास्ट वन ईयर में 45.65%, लास्ट सिक्स मंथ में 17.82% और लास्ट वन मंथ में भी फंड ने 1.64% का रिटर्न दिया है। यानी कि दोस्तों इस म्यूचुअल फंड plan के अंदर लगातार हमें जो रिटर्न है वो काफ़ी ज़बरदस्त मिला है और इसका पोर्टफोलियो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, ये भी हम ज़रूर चेक करेंगे। लेकिन सबसे पहले अगर हम कैलकुलेशन की बात करते हैं, यहाँ पर अगर आप बाईस सौ रुपये मंथली निवेश करते हैं छः साल तक, फंड के अंदर 23% रिटर्न है, यही रिटर्न अगर हमें मिलता है तो छः साल में हम कुल मिलाकर एक लाख अट्ठावन हजार चार सौ रुपये का निवेश करके फंड के अंदर इससे करीब तीन लाख इकतालीस हजार रुपये का फंड बनाएंगे और एक लाख तिरासी हजार का इसमें रिटर्न होगा। लेकिन अगर हम बारह साल तक पैसे को डालते हैं लगातार बाईस सौ रुपये मंथली, तो हम कुल मिलाकर तीन लाख सोलह हजार आठ सौ रुपये का निवेश करके भी सोलह लाख तिरासी हजार रुपये का फंड बनाएंगे और तेरह लाख छियासठ हजार का इसमें रिटर्न होगा। अगर हम दोस्तों अट्ठारह साल तक लगातार बाईस सौ रुपये मंथली डालते हैं इस फंड के अंदर, तो हम कुल मिलाकर चार लाख पिछहत्तर हजार दो सौ रुपये का निवेश करके भी उनहत्तर लाख सैंतालीस हजार रुपये का फंड बनाएंगे और चौंसठ लाख बहत्तर हजार रुपये का इसमें रिटर्न हमें मिल जाएगा। अगर हम चौबीस साल तक पैसे को डालते रहते हैं यानी बाईस सौ रुपये मंथली, तो अब हम कुल मिलाकर छह लाख तैंतीस हजार छह सौ रुपये का निवेश करके भी दो करोड़ बहत्तर लाख रुपए का फंड बनाएंगे और दो करोड़ उनहत्तर लाख का इसमें रिटर्न होगा। लेकिन दोस्तों अगर हम तीस साल तक लगातार बाईस सौ रुपये मंथली डालते हैं इस फंड के अंदर, तो फिर यहाँ से हम कुल मिलाकर सात लाख बानवे हजार रुपये निवेश करके भी दस करोड़ छियासी लाख रुपए का फंड बनाएंगे और दस करोड़ अठहत्तर लाख का रिटर्न इस फंड के अंदर हमें मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर दोस्तों इस फंड का जो पोर्टफोलियो है ये काफी स्ट्रॉन्ग है। कुल मिलाकर ट्वेंटी कंपनी है होल्डिंग में जिनमें पैसे को निवेश किया गया है। इनमें एक से एक दमदार कंपनी है जिनमें फंड के पैसे को निवेश किया गया है। इसमें ICICI bank, Infosys, ITC, TCS, State Bank of India, NTPC, Power Grid Corporation, HCL Technology, Tata Steel, यानी कि दोस्तों इनमें कुल दमदार ये बीस कंपनी हैं जो निफ्टी फिफ्टी के अंदर शामिल हैं और लगातार दोस्तों इन कंपनीज में हमें फ्यूचर में भी बेहतरीन ग्रोथ मिल सकती है और अभी तक भी इन कंपनीज ने हमें एक बेहतरीन प्रॉफिट कमा कर दिया है। यहाँ पर फंड का सबसे ज्यादा पैसा टेक्नोलॉजी के अंदर निवेश किया गया है 31%, फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर करीब 26%, एनर्जी सेक्टर के अंदर भी करीब 14%। और दोस्तों एनर्जी सेक्टर के अंदर गवर्नमेंट का फोकस होने की वजह से इस सेक्टर के अंदर हमें पिछले कुछ सालों से लगातार एक बेहतरीन रिटर्न मिला है और अभी भी इस सेक्टर में हमें एक अच्छी ग्रोथ मिल सकती है। जबकि फंड के अंदर रिस्क कम है क्योंकि फंड का बीटा एक से काफी कम 0.89 है, यानी फंड के अंदर अगर रिस्क कम होता है तो यहाँ पर हमें एक बेहतरीन प्रॉफिट मिल पाता है। फंड के एनएवी का प्राइस सिर्फ ट्वेंटी रुपीज एट्टी सेवन पैसे है।
यानी कि हम जो भी पैसा निवेश कर रहे हैं मंथली बेसिस पर, तो उस मंथ जो भी करंट एनएवी का प्राइस होता है इसी के हिसाब से हमें यूनिट मिल जाती है और इसी पर हम प्रॉफिट या लॉस ट्रैक कर पाते हैं। रेटिंग टू है और सात सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए यानी कि करीब आठ सौ करोड़ रुपए फंड का यूएम है। लेकिन एसआईपी में आप कम से कम सौ रुपए से भी निवेश कर सकते हैं और बाद में इसे आप टॉप अप ऑप्शन से बढ़ा सकते हैं। लेकिन अगर हम एक्सपेंस रेशियो की बात करते हैं तो यह है zero point two five percent, यानी कि आप जो पैसा निवेश करते हैं और जो भी एक्सपेंस रेशियो होता है ये पैसे काट कर आपको एनएवी के प्राइस से यूनिट लॉट की जाती हैं। लेकिन आप जो भी पैसा निवेश कर रहे हैं उसे आप कभी भी निकाल सकते हैं। यहाँ पर कोई भी एग्जिट रोड चार्ज आपको नहीं देना होगा। लेकिन अगर हम टैक्स की बात कर लेते हैं तो दोस्तों एक साल के बाद अगर आपको एक लाख पच्चीस हजार से ज़्यादा प्रॉफिट होता है तब आपको एल टी सी टैक्स देना होता है साढ़े बारह परसेंट और हिमांशु फंड को मैनेज करें दो हज़ार तेईस से। दोस्तों Nippon India mutual fund house की हम बात करते हैं तो रैंक एसेट के हिसाब से फोर नंबर पर है। नाइनटीन नाइंटी फाइव को फंड हाउस स्टार्ट हुआ था और पाँच लाख तेरह हजार करोड़ रुपए से ज़्यादा फंड का यूएम है। तो दोस्तों इस बेहतरीन म्यूचुअल फंड plan के अंदर अगर हम आज भी पैसे को निवेश करते हैं और हमारे एक बड़े फंड बनाने का टारगेट है तो यहाँ से हम किसी भी बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। लेकिन शॉर्ट टर्म में आपको भले ही थोड़ा बहुत करेक्शन मिले, लेकिन जब आपका टारगेट लॉन्ग टाइम पैसे निवेश करने का होगा तो आप किसी भी बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म में आपको करेक्शन फेस करना है और तभी आप ये देख पाएंगे कि कैसे करेक्शन को फेस करके आपको एक अच्छा रिटर्न मिल पाता है। दोस्तों वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है तो आप जरूर बताइए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।